Hi everyone, welcome back to Shiny Classes. First of all, good evening to everyone. कैसे हैं आप सब? होपफुली बहुत अच्छे हैं। सभी को गुड इवनिंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, राम राम। मुझे उम्मीद है आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छी हो गई होगी। आप लोगों ने फाइनली पूरा रिवीजन कर लिया है। आप लोगों को यहाँ पर लास्ट टाइम पे, लास्ट मोमेंट पे मैं एक आप लोग के सपोर्टिव टाइप का वीडियो बना रही हूँ जो आपको लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा मेरी उम्मीद के हिसाब से। पूरा वीडियो इन तक ज़रूर देखेगा। और इस वीडियो में मैं आपको आपके कुछ बहुत महत्वपूर्ण टिप्स पे आप पे डिस्कस करना चाहती हूँ, क्योंकि लास्ट टाइम है तो आप ज़रूर एक बार देख कर जाएँ। रीज़न उसका ये रहेगा कि आप उससे शायद कह सकते हैं कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके आप आएंगे। तो चलिए देखते हैं कि इस वीडियो में हम आपको क्या बताने वाले हैं और आप यहाँ पर क्या नया सीखने वाले हैं। आप में से बहुत सारे लोग को बहुत सारे डाउट्स हैं, तो वो कुछ डाउट्स मैंने काफ़ी पहले क्लियर किए हुए हैं, कुछ चीज़ें आज आपकी और क्लियर हो जाएंगी ताकि आपके जो एग्ज़ाम है वो बहुत अच्छे तरीके से हों और आप बहुत अच्छी परफॉर्मेंस के साथ एग्ज़ाम अपना कर कर आएँ। आप जुड़े हैं Shiny Classes साथ, लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल ना भूलें। एग्ज़ाम में आप जा रहे हैं, एग्ज़ाम आप देना है, सभी को बेस्ट ऑफ लक मेरी ओर से। अब आइए जानते हैं कि वो टिप्स क्या हैं जिन्हें हमें जानना। एक एक टिप पॉइंट पे हम बात करेंगे। सबसे पहली बात ये कि आपको कॉपी आपके एग्ज़ाम के पंद्रह मिनट पहले आप हॉल में घुस जाएंगे और आपको वहाँ पर कॉपी मिलेगी। तो कॉपी मिलते ही कॉपी को आपको क्या करना है, चेक करना है कि कॉपी आपकी कटी फटी ना हो, पन्ने पेज उसके गायब ना हो। अदरवाइज़ आप लिखेंगे, आप बाद में चेक करते हैं बीच के पेज ख़राब रहते हैं, फिर आपको बहुत दिक्कत होती है। इससे अच्छा है कि आप शुरुआत में ही उस चीज़ को चेक कर लें कि आपकी कॉपी कटी फटी ना हो, पेज आपसे ख़राब ना हो, वरना कॉपी रहती है अक्सर, फिर वो आपको आंसर लिखने में दिक्कत करता है और पेज वगैरह निकलना, अगर साइंस निकल रहा है तो आपके आंसर्स बीच में कहीं गुम होने के भी रहते हैं, क्योंकि यहाँ कॉपी जाती है, गिर जाए, कुछ भी हो जाए, तो इसलिए। तो पहला पॉइंट आपको यही करना है कि अपनी कॉपी में पेन चलाने से पहले कोशिश करिए कि पहले आप पहले पूरी कॉपी को आगे पीछे करके देख लीजिए कि आपकी कॉपी पूरी तरीके से सही है या नहीं। पहला काम आपको करना है, ये पहली बात है, ध्यान रखिएगा। दूसरा पॉइंट दूसरा पॉइंट आपको जो कॉपी आपकी मिलेगी लंबी कॉपी होगी, रजिस्टर नुमा कॉपी होगी। कोई जैसे आपकी यूपी बोर्ड की आपने मतलब जैसे टेंथ में दिया है पेपर तो वो हॉरिजॉन्टल रहती है, लेटी लेटी रहती है, ऐसा नहीं रहेगा। आपका यह पेपर की जो कॉपी होती है ये रजिस्टर टाइप की खड़ी खड़ी पूरी वर्टिकल होती है और ऊपर ही आपका रोल नंबर, आपके स्कूल का नाम, आपके कॉलेज का नाम, आपका जहाँ पे जहाँ पे सेंटर गया होगा वहाँ का नाम, कोड, आपका रोल नंबर, आपका वह पेपर, सारी चीज़ें उसमें आपको भरनी होगी डिटेल में। तो डिटेल आप जब भर रहे हैं तो वहाँ पर एग्जामिनर जो होते हैं वो कॉपी तो चेक करते ही हैं, आपकी देखते हैं, लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है, सबसे महत्वपूर्ण रोल नंबर को देखकर सही से भरें, अंततः आपकी कॉपी नहीं चेक होगी। बात को ध्यान रखिए कि आपके रोल नंबर में कट पिट और वाइटनर लगने की संभावना नहीं उत्पन्न होनी चाहिए। आप सभी को अपने इस कार्य को बहुत सुचारू रूप से एकदम ध्यानपूर्वक करना होगा। अपनी कॉपी में रोल नंबर को देखकर एक एक नंबर को लिखें। और आपने आप ये ध्यान रखिएगा कि जब भी बहुत सारे लोग जानते भी हैं, जब कभी भी रोल नंबर बहुत बड़े डिजिट के होते हैं, चौदह तेरह, ऐसी संख्याओं के होते हैं, छोटे से रोल नंबर नहीं होते हैं। तो वो जो चौदह संख्याओं के पूरे आपके रोल नंबर्स होते हैं, फिर आपको उसमें रहता है कि नीचे लिखा रहता है शब्दों में लिखिए। तो वो शब्दों में लिखने के लिए आप करोड़, अरब, सौ अरब तक नहीं जाएंगे। आपको अगर चौदह, पंद्रह, सोलह जैसे भी नंबर से स्टार्ट है तो वन, जैसे मान लीजिए सपोज़ करिए कि आपका जो रोल नंबर स्टार्ट है वो कह सकते हैं कि पंद्रह छः दो सात आठ एक नौ सात एक ऐसे करके कुछ है। तो आप इसको one ten hundred thousand ten thousand फलाना ढलाना कुछ भी नहीं करना, नथिंग, ऐसा नहीं करते हैं। और ये रोल नंबर आपके किसी भी टेट में आए, सुपर टेट में आए, यूपी टेट में आए, किसी भी पेपर में आए, हमेशा पेपर जब भी मिलते हैं रोल नंबर बड़े रहते हैं। और हम हमेशा एक को वन लिखते हैं, पाँच को फाइव लिखते हैं, मतलब हिंदी में लिखना रहेगा। आप इसको हिंदी में वन एक पाँच छः एक पाँच छः ये लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। और इंग्लिश में भी लिख देंगे one five one five six two seven eight, कुछ भी नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे ही लिखा जाता है। इसको सौ अरब लाख करोड़ मिलियन ट्रिलियन गिन के नहीं लिखा जाता है, हमेशा ध्यान रखिए, कभी नहीं होता, कभी कोई कॉपी नहीं हटती है। ऐसे ही आपको वन का वन, फाइव का फाइव, सिक्स का सिक्स, टू का टू, हिंदी इंग्लिश शायद ऐसा भी होगा, आराम से आप लिख देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो रोल नंबर की ये इंपॉर्टेंट बात जो मैंने आपको बताई, ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, अपने साथ ब्लू ब्लैक पेन अपने लेके जाने हैं और ब्लू ब्लैक स्केच अपने लेके जाने हैं और अपनी एक स्केल लेके जानी है। आप ब्लू ब्लैक पेन जो डॉट पेन आती है वही प्रेफर करिए, लेके जाइए, वो ज़्यादा बेस्ट है। बेस्ट इसलिए है कि वो हमें लिखने में आसानी की, हम बताएं पेपर छोटा होता है लेकिन बच्चे सोचते हैं कि हम लिखेंगे वो कॉपी एग्ज़ाम के एग्ज़ाम छूट जाते हैं, क्वेश्चंस नहीं कर पाते। तो जेल पेन जो होती है वो देखने में तो बहुत अच्छी लगती है, जाहिर सी बात है। आप जेल पेन ले लीजिए, इंक वाली पेन ले लीजिए, और भी बहुत सारी पेन आती है ले लीजिए, तो वो देखने में बहुत अच्छी, लेकिन वो पेन लिखते समय आपकी सरलता से नहीं लिखाती, वो थोड़ा धीरे धीरे चलती है। अगर आप सक्षम हैं कि हाँ आप जेल पेन से बहुत अच्छा लिख सकते हैं और चालीस मिनट जो आपको समय मिल रहे हैं प्रश्न आप कर सकते हैं समय के अंतर्गत, तब आप कर सकते हैं, वो आपकी क्षमता पर निर्भर करता है। लेकिन ज़्यादा बेहतर है कि आप वही डॉट पेन ले लीजिए, वो काफ़ी सरलता से चलती है और आराम से आपकी लिखावट में भी काफ़ी रहती है। बस साफ़ सुथरा ध्यान रखना, पेन कोई भी हो, इट डजेंट मैटर. तो ये काम अपना कर लें और अपनी स्केल ज़रूर लेके जाएँ, ठीक है, ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि आप अपनी कॉपी में दोनों साइड मार्जिन पहले कर लेते हैं तो वो आपके समय को बचाता है। नेक्स्ट पॉइंट, सभी प्रश्नों का उत्तर क्रम में दें। पहले आपके वस्तुनिष्ठ हैं बहुविकल्पी, तो पहले आप उनको ही करिए, उसके बाद आपके जो प्रश्न हैं आप उनको करिए, उसके बाद जो प्रश्न है उससे क्या होता है कि जब चीज़ें क्रमयोजित रहती है, क्रम में रहती हैं तो सही रहती, सुचारू रूप से रहती, समझ में आती हैं और एग्जामिनर फिर उस हिसाब से चेक करते हुए नंबर को भी देते चलता है। तो आप क्रम में चीज़ों को करेंगे वो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा, अन्यथा आप आगे का करें फिर पीछे का करें फिर गैप दें कुछ करें, इससे अच्छा है कि क्रम में चीज़ों को करें तो वो आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा और आपकी कॉपी भी प्रदर्शित अच्छी होगी। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर है कि प्रश्नों के उत्तर अपने शब्दों में दें। प्रश्नों के जो उत्तर देने वो अपने शब्दों में दें।
यह पॉइंट मैंने इसलिए लिया हुआ है कि बहुत सारे प्रश्न ऐसे होते हैं जो हमें याद नहीं रहते हैं किताबी तरीके से। तो किताब की जो भाषा है उसको लिखने के लिए मत परेशान होइए कि हमें वही लिखना है। आप जो परिभाषा लिखिए या जो भी चीज़ें लिखिए, जो भी कथन आप लिखिए, अपने शब्दों में बनाकर लिखिए, वो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपका सब कुछ अच्छा हो जाएगा। आंसर छोड़ने में कोई बहादुरी नहीं है। क्वेश्चंस करके पूरे के पूरे आने हैं, चाहे वो मैथ के हों या किसी भी संबंधित विषय के हों। आपको अपने उत्तर को नहीं आ रहा है तो बना कर लिख दीजिए, ज़रूर बना कर लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पर कोशिश करिए कि एक ही दो नहीं आएगा, बाकी चीज़ें आपको आएंगी। तो उसके लिए बहुत परेशान नहीं होना है कि हमसे चीज़ें नहीं आ रही, बस अपने शब्दों में साफ़ सुथरा लिखने का प्रयास करिएगा। और ये बात ध्यान रखिएगा कि जो चीज़ें आप लिख रहे हैं उसका कोई सार्थक अर्थ निकले, ठीक है, इस बात को ध्यान ज़रूर रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि अपने सभी उत्तरों के जो प्रश्न देने हैं वो साफ़ सुथरी राइटिंग में लिखें। जब आप सही लिख रहे हैं, कथन आपके सही हैं, उचित हैं, तो थोड़ा सा सुंदर लिखावट उसमें अगर लिख ही देंगे तो चार चांद लग जाएगी आपकी लिखावट में, आपका काम बढ़िया हो जाएगा, तो दिक्कत ही क्या है। तो आप एक काम ये करिए कि साफ़ सुथरा लिखिए ताकि आपको ऐसी कोई भी नौबत ना आए जिसमें आप वाइटनर का इस्तेमाल करें, जिसमें आप उसमें कट पिट करें, जिसमें आप कुछ और करें। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। आपको इतना सुचारू रूप से पहले से ध्यान एकदम सतर्क रह के ऐसी कॉपी को लिखने का प्रयास करना है कि राइटिंग भी अच्छी हो जाए और थोड़ी-थोड़ी आपकी राइटिंग बहुत अच्छी ना हो कि एकदम सजाओ वहाँ पर बैठ के खूब डेकोरेट करो, रंग बिरंगे कलर से लिखो, ऐसा कुछ भी नहीं करना है अपने साथ। ये सब बिल्कुल नहीं, रेड पेन ब्लू ग्रीन पेन का तो प्रयोग ही नहीं करना है, सिर्फ नॉर्मल लिखना है लेकिन साफ़ सुथरा लिखा है, क्योंकि नीट एंड क्लीन चीज़ें काफ़ी अच्छी होती है तो आपका वो आंसर भी सही रहेगा। और लास्ट में ये बात ध्यान रखिए कि दो उत्तरों के बीच में कम से कम दो तीन लाइन का गैप होना चाहिए। आपके पास कॉपी का रहेगा कि आप बी कॉपी ले सकते हैं, तो वहाँ पे ऐसा कुछ नहीं रहेगा कि कॉपी कम है नहीं मिलेगी। तो आप अपने जितने भी उत्तर को दें, चाहे वो अति लघु उत्तरीय के दें, बहुविकल्पी के दें, कितने भी दें, पेजेस का आपको बचाना बिल्कुल नहीं है। दो से तीन लाइन का गैप दोनों प्रश्नों के बीच में आपको ज़रूर देना है। आप चाहें तो एक मार्जिन उसमें कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो भी आपका यूनिक रहेगा। आप चाहे स्केच से कर सकते हैं, चाहे आप पेन से कर सकते हैं। आगे चलते हैं, ये रहा लास्ट पॉइंट, thanks watching. मुझे उम्मीद है कि आपके एग्ज़ाम के पहले मैंने आपको बहुत महत्वपूर्ण टिप्स से अवगत कराया और बताया कि आपको कैसी चीज़ें लिखनी है, कैसा काम करना है। अगर ये क्लास, ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण रहा है लास्ट मोमेंट पे, तो लाइक ज़रूर से ज़रूर करिएगा। और आप सभी का पहला पेपर है तो बहुत सारी बधाइयाँ, बहुत सारी विशेष आपके लिए कि आप बहुत अच्छा करके आएँ और सभी बच्चे करके आएँ, सबका पेपर अच्छा हो। आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपको बहुत सारे बच्चे वहाँ पर मिलेंगे, तो हो सके तो दोनों चैनल के बारे में, शाह क्लास Shalini classes, classes by Shalini के बारे में जितना हो सके उतना शेयर करिए और ढेर सारे बच्चों को तो अपने साथ जोड़ कर ले आइए, ताकि सेकेंड सेमेस्टर की पढ़ाई में और अच्छे से हम कर पाएँ और बहुत अच्छे तरीके से चर्चा करें, बातें करें, सब कुछ बढ़िया एंजॉयमेंट के साथ करें। चलिए, ये रही एक वीडियो जो आपके लिए मैंने बनाई। अगर क्लास पसंद आई तो लाइक करना बिल्कुल भी। मिलते हैं मिलते हैं फिर ढेर सारी बातों के साथ, नया कुछ सीखेंगे, जानेंगे। तब तक के लिए take care, bye bye, best of luck.